मैं एक तस ही आप सभी का ज्यान चेतने चैनल में बहुत-बहुत स्वाथ करती हूँ आज के इस टॉपिक में हम तुल्लात्मक राजनीती से रिलेटिट इंपोर्टेंट फैक्ट देखने वाले हैं तो शुरू करते हैं आर सी मैक्रीडीस जे के रावर्स और एडवर्ड ए फ्रीमेन का मत है कि अध्यन विश्ये के लिए तुल्लात्मक राजनीती का जो संबंद है वो राजनीतिक वेवहार की सम्पूरता से है तो तुल्नात्मक राजनेति का जो संबंद है वो राजनेतिक वेवहार की संपूरता से है G के रावर्स के अनुसार तुल्नात्मक राजनेतिक ब्रहत्स छेत्र का संगतिक संग के तक है एम कार्टिस के अनुसार तुल्नात्मक राजनेतिक राजनेतिक संस्थाओं तथा राजनेतिक वेवहारों की आपसी विसिस्ट नियम मित्ताओं समानताओं और विरोधों का अध्यन करती है तुलात्मक राजमितिक शब्द को अपनाने का सर्वा धिक शक्ति साली रूप से विरूद लियो, स्ट्रास, हरवर्ड, स्टोरिंग और हेराल्ट, लास्वेल ने किया था अध्यन उपागम अगर हम देखें, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि दो ही हमको देखने को मिलता है परमपरागत और दूसरा है आधुनिक अगर हम परंपरागत की बात करें तो पॉलिटिकल साइंस में दार्षनिक आते हैं, थ्यासिक आते हैं, बिधी कानून आते हैं और और चारिक संस्थात्मक आते हैं और तुलनात्मक आता है वही हम आदुनिक उपागम की बात करें तो विज्ञानिक हो गया, अनुभावनात्मक हो गया, बेभारवादी, विवस्थावादी हो गया, संरचनात्मक, प्रकारियात्मक हो गया, निर्ने निर्माण हो गया, संप्रेशन हो गया, और अनुशाशनात्मक, मनुविज्ञानि और आर्थिक उपागम कुछ अन्य तत्थ देखते हैं जैसे कि मिस्मार्ख ने राजनीती को संभाव दा आर्ट ऑफ पॉसिबल कहा है तो मिस्मार्ख ने पॉलिटिकल साइंस को क्या कहा है दा आर्ट ऑफ पॉसिबल कहा है उदारवादी राजनीती को समझोते की कला कहा है मतलब जो बच्ति उदारवादी राजनीती करता है तो उसको मतलब समझोता करके और जो चीज़ की जाएं उसको हमने उदारवादी राजनीती को समझोते की कला कह दिया मार्क्स कहते हैं कि राजनिति और धनी और अर्थे नीटी है, बेभारबादी राजनितिक शक्ती के लिए संगश है, डेविज ईस्टन कहते हैं कि राजनितिक समाज के मूल्यों के अधिकारिक आवंटन से है और माइकल ओक्षोट का कहना ही कि राजनेतिक सीमा हीन समुद्र के समान है तो यह कुछ इंपोर्टेंट है जो कि पॉलिटिकल साइंस या राजनेति के बारे में बताते हैं अब हम यहां पर बेवहारवाद के बारे में देखते हैं तो छोटे-छोटे टॉपिक है इसको कवर करते हैं बेवहार या बेवहारवादी उपागम राजनेतिक तत्यों की व्याख्या और विशलेशन का एक विशेश तरीका है जिसे जिसे जुतिये महायुद के बाद अमेरिकी राज बिग्याने को द्वारा विक्सित किया गया यदिपी उसकी जड़े महायुद के पहले ग्राहम वालास और ब्रेडले आदी की रचनाओं में देखी जा सकती है यह उपागम मुख का अपना ध्यान राजनेतिक पर केंद्रित करता है और इस बात का प्रतिपादन करता है कि राजनेतिक गतिविदियों का बेज्ञानिक अध्यान व्यक्तियों के राजनेतिक गोंतलि के आदार पर की सब्सक्राइबे आधार पर किया जा सकता है अगर गया कर सकते हैं और बियाज्ञान का अध्यान कफिविद्जान का पर कर अध्यान हम पर करसकते हैं बेवहारबाद अनुभवनातमक, क्रियातमक है तथा इसमें व्यक्तिनिस्ट मूलियों और कलपनाव आदी के लिए कोई इस्थान नहीं है तो बेवहारबाद मतलब इतना प्रक्टिकल हो जाता है आदमी जिसमें उसके एक्सपीरियंस और जो एक्टिविटी है वो उस पर ही फोकस करता है उसमें जो परसनल लौ है वैल्यू है और जो उसकी इमेजिनेशन है इसका कोई इस्थान नहीं है मतलब यहां पर टोटली चांफ उसके व्कार बेंकिवेड करता हो है और जो घंट को कोई ऐसा ब्य relating शर्टिक जिसकाश किया जा सकता है अब इसके उदे की कारण क्या है? तो बिवहारबाद जो है परमपरागत अध्यान पढ़्धितियों के पिती उसका असंतोस था इसलिए इसका उदे होता है बिवहारबाद का अन्य सामाजी विज्ञानों से प्रेणा मिलती है, इसलिए भी ये उदे होता है और जुतिय भी श्युद्ध का बहुत जादा इस पर प्रिभाव पड़ता है और नवीन अध्यन पदिती का भी योग इसमें किया गया है। हुई तो यहां पर जो बुक्स हैं बिलकुल याद रखने वाली बात हैं तो यहां पर आगे हैं 1925 में चार्स मेरियम की नियो एसपेक्ट्स और पॉलिटिक्स तो यह कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट हैं जो कि बुक्स के माध्यम से इसका डबलब्मेंट होता देखता है। तो आगे देखते हैं बेवहारबाद का अधिकारी गिर्द्वान जो है डेविट इस्टन है। इससर ने अपने लेख The Current Meaning of Behavioralism में बेवहार के आधार पर लक्षयों का वर्णन किया है। जैसे कि नियमन, सक्तियापन, तक्नीकी प्रियोग, परिमानी करन, मूले निर्धारन, विवस्था बंदी करन, विशुद्य ज्यान और समगरता। तो आप देख रहे हैं तो बेवहारवाद है बहुत ही प्रक्टिकल है, अनुभावा आत्मक है। इसलिए उसने जितनी साइंस बिग्यानिक तरीके से उसने किया। बिग्यान में जो साइंस में चीज़ें ज़रूरी होती है। उसी तरह यह सोचता है। और उसी को हम क्या कहेंगे बेवहारवादी। अब आलोचना कौन है यहां पर तो आलोचना किस प्रकार होती है बेवहारवाद की तो अत्यधिक शब्दा अंबडर है। राजनितिक बेवहार की धार्ना गलत है। यह राजनितिक विज्ञान विशुद्य विज्ञान नहीं है। मतलब इसमें साइंस भी है और यह आर्ट भी है। दोनों हैं मतलब यह प्योर साइंस नहीं हो सकता तो यह भी इसके आलोचना की जाती। पदितियों पर अत्यधिक बल देता है। मूली निर्पेक्षिता संभव नहीं है अत्यधिक खर्चिली पदिती है। अन्य पद्धितियों के महत को नकार देता है बेवहारवाद नीती नेधारण में के परिपक्ष में भी इसकी आलोचना होते है यह हो गया अब इसकी उपियोगता देखते हैं तो बेवहारवाद की उपियोगता मतलब समाज में या राजनेती उसमें चेत्र में बेवहारवा तो राजनिती को जो है हम आठ ही मानते यह भी यहां पर कहा गया है आगे है बेवहारवाद के प्रयासों के परणाम सरूप ही संस्थाओं के आपचारिक अध्यन को चुनोती दी गई है और अब व्यक्ति पकरिया तथा राज राजनिती विज्ञान के अध्यन के किन बन गए हैं इसके तत्य पूर्ण निश्कर्षों ने नीती निर्माण में योगदान देकर राजनिती शास्त्र को सामाजिक इंजिनिरिंग यानि सोसल इंजिनिरिंग का बनाने की दिशा में एक कदम आगे बढ़ाया है अब इसकी कुछ उप्योगताएं देख लेते हैं यहां पर तो बेवहारवाद एक पुनह निर्माण तक्रिया है जिसमें राज विज्ञान को नई मूले नई भाशा नई पदिती उच्चितर प्रास्तिती और सबसे बढ़कर अनुभावनातमत बेग्यानिक प्रदान बेग्यानिकता प्रदान की है बेवहारवादियों ने अंतर अनुशाष नातमत दिश्टी कोड का समर्थन किया है इसके अनुसार एक समाज विज्ञान का अध्यन दूर से समाज विज्ञान के संदर्थ में ही किया जाना चाहिए बेवहारवाद ने संसाओं के सान पर व्यक्तिक और राजनितिक विश्टलेशन की इकाई बनाने पर जोड दिया है जिसने राज विज्ञान को एकता और आदोनिकता प्रदान की है बेवहारवाद ने अपने विज्ञानिक अनुभाव के माध्यम से नवीन दृष्टी, नवीन पदितियां, नए मापन एवं नूतन छेतर प्रदान किये हैं अब यहां से जो है उत्तर बैदिक वाद यहां से शुरू हो जाता है तो यहां से हम अगली वीडियो में यहां पर करेंगे तो आई होप आपको यह राज जिंती विज्ञान का बेवहार वाद जो है यह समझ में आया होगा तो पूरा वीडियो देखने के लिए आज सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं अगली वीडियो में